नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के एक्शन से Supreme Court बिलबिलाने लगा है। Supreme Court को लगने लगा है कि पहली बार किसी प्रधानमंत्री ने, किसी सरकार ने उन्हें आईना दिखाया है जिसकी जरूरत सालों पहले से थी। इसलिए अब Supreme Court को लगने लगा है कि जब सरकार ने ये ठान लिया है कि अब सुधार होकर रहेगा तो पहले से ही भाव भंगिमा बनाना शुरू कर दें, सरकार के ऊपर हमला करना शुरू कर दें और उनके साथ वो पूरा का पूरा गैंग भी है जो ये चाहता है कि किसी भी तरह से Supreme Court के ऊपर नकेल न कसा जाए। उनका जो एजेंडा है हर मामलों में पीआईएल दायर करके सरकार के कामों को डिस्टर्ब करना, कार्यपालिका के ताकत को बिल्कुल सीमित कर देना और एक वर्ग विशेष के लिए लड़ने के नाम पर उनको विशेष सुविधाएं देना, ये सारे के सारे एजेंडे उनके फेल न हो जाए, क्योंकि मामला ही ऐसा है। Supreme Court ने इसीलिए उस बौखलाहट में एक बड़ा फैसला लिया है। Chief justice DY Chandrachud ने कहा है कि अब जो छुट्टियां आने वाली है 19 दिसंबर से 2 जनवरी तक, यानी 15 दिनों की छुट्टियों में कोई Vacation Bench नहीं होगा, यानी Supreme Court पर पूरी तरह से ताला लग जाएगा। 15 दिनों तक कोई सुनवाई नहीं होगी, कोई काम नहीं होगा। यह ऐसे समय में है जबकि सरकार की ओर से बार-बार कहा जा रहा है कि Supreme Court में उनहत्तर हजार से ज्यादा मामले लंबित पड़े हुए हैं, पेंडिंग केस हैं, और ऐसे में Supreme Court लंबी लंबी छुट्टियां ले रही है। यो कानून मंत्री किरण रिजिजू ने सारी पार्टी के नेताओं को Rajya Sabha में बताया कि आप देख लीजिए कि Supreme Court हर साल 200 से 210 दिन तक ही काम करती है, यानी कि 140 से 50 दिनों तक Supreme Court में छुट्टियां होती है और उसके अलावा जजों की अपनी छुट्टियां भी होती है, जो छुट्टियों का इस्तेमाल ये लोग करते हैं। यानी जो अनिवार्य सेवाएं हैं, अगर एक दिन के लिए इमेजिन कीजिए कि एक दिन के लिए रेलवे बंद हो जाए, ट्रांसपोर्ट सर्विस बंद हो जाए या अस्पताल बंद हो जाए, तो पूरे देश में कोहराम मच जाएगा, क्योंकि अनिवार्य सेवाओं में केवल न्यायपालिका और स्वास्थ्य सेवाएं, स्कूल, शिक्षा आदि नहीं आती है, बल्कि ट्रांसपोर्ट, उसके साथ-साथ अगर स्वास्थ्य विभाग तो है, तो उससे भी बड़ी बात यह है कि इसमें अनिवार्य सेवाओं के तहत न्यायपालिका को भी आना चाहिए, क्योंकि न्याय सबसे बड़ा मौलिक अधिकारों में से एक है। और इसीलिए अगर छुट्टियों को जोड़ दें तो 200 से ज्यादा, थोड़ा बहुत ज्यादा ही 210, 215 दिनों का काम करने वाले Supreme Court पर जब उंगली उठाए जाने लगी तो फिर जज भी बौखला गए। और दूसरा जो मुद्दा उठा था बेल पिटीशन को लेकर, तीसरा मुद्दा उठा था कि जिस तरीके से अगंभीर टाइप के फ्रेवुलस पीआईएल दायर किए जाते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता है, उसमें Supreme Court उलझी रहती है। और चौथा मुद्दा ये सबसे बड़ा था कि Collegium System के कारण जज जज की नियुक्ति करते हैं तो उस नियुक्ति के कारण जजों की जो व्यस्तता होती है वो न्यायपालिका के कामों में, न्यायिक कामों के अलावा अपॉइंटमेंट के कामों में रहती है। लेकिन इन सब से Supreme Court को चिढ़न होने लगी। हाई कोर्ट बढ़ चढ़कर नहीं बोल सकता, लेकिन Supreme Court उन सब का नेतृत्व करते हुए ऐसे बात बोलने लगी कि सरकार को घेरने की कोशिश की जाए। और कांग्रेस के कुछ नेता भी उनके साथ खड़े हैं, क्योंकि कांग्रेस में भी वकीलों की फौज खड़ी है और जो वकील हैं, चाहे अभिषेक मनु सिंघवी हों, मनीष तिवारी हों, कपिल सिब्बल जो पहले कांग्रेस में ही थे, अभी कुछ दिनों से कांग्रेस से दूरी बनाए हुए हैं, वो सारे के सारे पी चिदम्बरम जैसे नेता, ये सारे के सारे नेता वकील हैं और इनको Supreme Court की वही प्रक्रिया पसंद है जो प्रक्रिया सालों से चल रही है, क्योंकि इससे इनकी जेब भरती है और अपने पैसे, अपने फायदे के लिए ये लोग Supreme Court की इस पुरानी परंपरागत तरीकों का साथ चाहते हैं और उसी प्रक्रिया को आगे बढ़ाना चाहते हैं। इसलिए जब मोदी सरकार ने एक बड़े सुधार की बात की तो Supreme Court बिलबिला गई और Supreme Court के चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ ने एक याचिका के पक्ष में जब वो सुनवाई कर रहे थे तो कुछ ऐसी टिप्पणियां की जिन टिप्पणियों की जरूरत नहीं थी। उन्होंने कहा कि पीआईएल जो दायर होते हैं, याचिकाएं जो दायर होती है, वो याचिकाएं किसी के फंडामेंटल राइट से जुड़ी हुई है, यानी कि मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करना Supreme Court का परम कर्तव्य है। और इसलिए यह नहीं कहा जा सकता कि जिस तरीके से अगंभीर पीआईएल को रिजेक्ट करने की जरूरत है उससे Supreme Court का समय बचेगा और जो पेंडिंग केसेस हैं वो खत्म होंगे धीरे धीरे, उस प्रक्रिया के साथ चलना चाहिए। सरकार का यही मानना था कि अभी Supreme Court में लगभग सत्तर हजार, उनहत्तर हजार पाँच सौ अठहत्तर केस, यानी कि लगभग सत्तर हजार केस पेंडिंग पड़े हैं, तो नई नई जो याचिकाएं आती है, बेवजह की याचिकाएं, उस पर समय क्यों बर्बाद किया जाना हो। और ऐसे अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं Supreme Court के कुछ जजों में इन चीजों का एक्सेप्टेंस भी है कि आखिरकार ऐसे पीआईएल क्यों दायर किए जाना चाहिए, उस पर समय क्यों बर्बाद किया जाना चाहिए। जैसे अभी एक उदाहरण है Bilkis Bano के मामले का। Bilkis Bano मामले में Supreme Court में कई याचिकाएं दायर की गई। पहले तो उन सारी याचिकाओं पर सुनाई, सुनवाई हुई और फिर उसको एक किया गया। जब एक याचिका बन गई तो उसके ऊपर सुनवाई की जाने लगी और फिर जब एक जज ने इससे अलग होने का फैसला लिया तो फिर एक और बेंच बनाने की बात कही गई, उसके लिए भी एक रिव्यू पिटीशन डाला गया। उस सुनवाई के दौरान भी उसे रिजेक्ट किया गया और फिर इसके बाद पूरे मामले के लिए रिव्यू पिटीशन डाला गया था कि आखिरकार Supreme Court ने जो पहले बात कही थी Bilkis Bano मामले में कि इसके लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी Gujarat Government है और Gujarat Government ही फैसला लेगी कि इन 11 दोषियों को जो सजा भुगत रहे हैं उसको छोड़ा जाए या नहीं, क्योंकि वो 18 साल के करीब अपनी सजा पूरी कर चुके हैं। अब इस पूरे प्रक्रिया में कई घंटे कई दिन लग गए, लंबे समय तक ये मीडिया में भी चर्चा में रही और Supreme Court का समय भी बर्बाद हुआ और आखिरकार फैसला एक लाइन का था कि Supreme Court ऐसे रिव्यू पिटीशन को रिजेक्ट करती है क्योंकि गुजरात सरकार ने नियमों का पालन किया है जो वहां पर उन्नीस सौ तिरानवे के एक्ट के तहत है। और साथ ही इस बात का भी साथ में बोला इस फैसले के अंदर कि ये पिटीशन जिसमें Supreme Court ने पहले ही कह दिया है कि गुजरात में क्राइम हुआ है तो गुजरात सरकार ही इस पर फैसला लेगी, वो भी सही है, इसलिए आपका पूरा रिव्यू पिटीशन ही खारिज किया जाता है। ये एक मामला है। इस मामले में प्रथम दृष्टया यानी कि अगर शुरुआती दौर से देखेंगे तो किसी भी जज को, सामान्य व्यक्ति ये समझ सकता है, किसी भी जज को इसको खारिज करने में केवल 10 मिनट का समय लग सकता था, क्योंकि ये Supreme Court के फैसले का ही रिव्यू करने की बात थी। लेकिन फिर भी इसको महीनों तक खींचा गया, इस पर समय बर्बाद किया गया, लेकिन Supreme Court के जज इस बात को मानने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं है कि वो अपना समय बर्बाद कर रहे हैं जिससे लोगों को नुकसान हो रहा है। और जब मोदी सरकार ने इनके ऊपर नकेल कसने की तैयारी की कि इनकी छुट्टियों को खत्म किया जाए, समर वेकेशन जैसे जो ब्रिटिश कालीन व्यवस्था है उसको खत्म की जाए, तो फिर इनको चिढ़ होने लगी और इन्होंने कहा कि मानवाधिकार साथ ही जो फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना Supreme Court का काम है। लेकिन सबसे बड़ा फंडामेंटल राइट्स की अगर बात करें, जो सबसे महत्वपूर्ण है, वो तो यही है कि हर व्यक्ति को न्याय मिलनी चाहिए। तो क्या हर व्यक्ति को न्याय मिलने के जो अधिकार मिले हुए हैं, मौलिक अधिकार मिले हैं, उसकी सुरक्षा करना Supreme Court का काम नहीं है? अगर Supreme Court ये मानती है तो इसको समझना चाहिए कि 4.9 करोड़ जो केस पेंडिंग पड़े हुए हैं सालों से, उन पेंडिंग केसों में जिन लोगों को न्याय की उम्मीद लगी हुई थी उनके न्याय कब मिलेंगे? क्या उन्हें 10 साल 20 साल तक न्याय के लिए इंतजार करना पड़ेगा? और न्याय की गुहार वो कहां लगाएंगे? सरकार इस पर फैसला नहीं ले सकती, फैसला तो कोर्ट ही लेगा। लेकिन फिर भी जब सरकार आईना दिखा रही है तो इन लोगों को परेशानी होने लगी है और इसलिए गुस्से में आकर बौखलाहट में यह बात कही गई कि 15 दिन तक कोई वैकेशन कोर्ट नहीं बनेगा, कोई Vacation Bench नहीं होगा, यानी कि Supreme Court का काम पूरी तरह से ठप रहेगा। और ये सिर्फ 15 दिन की बात नहीं है, इस 15 दिन में यानी 19 दिसंबर से लेकर अगर 2 जनवरी तक जोड़ें, इसमें अगर जो छुट्टियों की बात होती है कि 25 दिसंबर को छुट्टी होगी या फिर दूसरी छुट्टियां होगी, संडे की छुट्टी होगी, पूरी तरह से बंद क्यों होना चाहिए? क्या ऐसे मौके पर हॉस्पिटल बंद होते हैं? क्या ऐसे मौके पर मेट्रो और रेल बंद होते हैं? अगर अनिवार्य सेवाएं बंद नहीं हो सकती तो न्यायपालिका सबसे अनिवार्य सेवाओं में से एक है और उसे किसी भी समय में कोर्ट को बंद नहीं होना चाहिए। सरकार का यही कहना है कि कोर्ट को तो अब 24/7 जिस तरीके से हॉस्पिटल चलते हैं उस तरीके से चलना चाहिए। इसके लिए जितने अतिरिक्त जजों की जरूरत है उसकी व्यवस्था भी Supreme Court करे और Supreme Court हाई कोर्ट मिलकर एक पैनल बनाए, डिस्कशन करे और बताए कि अभी जो 25,111 जजों के सैंक्शन पोस्ट हैं उसको बढ़ाकर 1 लाख करने की जरूरत है। अगर 1 लाख जजों की नियुक्ति की भी जरूरत होगी तो सरकार के पास कोर्ट को यह बात बतानी चाहिए और उन 1 लाख जजों को शिफ्ट देना चाहिए, रोटेट करना चाहिए, रोटेशन होना चाहिए कि इतने घंटे की शिफ्ट होगी और उसके बाद 24/7 कोर्ट खुला रहेगा ताकि जल्द से जल्द इन मामलों का जो पेंडिंग पड़े हुए हैं उसका निपटारा हो। और बेल के नाम पर जो खेल होता है, वकील और जजों की जो साठगांठ होती है जिसमें सालों तक मुकदमा खिंचता रहता है, उस पर भी अंकुश लगना चाहिए। और मोदी सरकार यही चाहती है और इसी जो सुधार की गुंजाइश की व्यवस्था करने वाली है, जो एक्शन ले रही है, उससे Supreme Court में पूरी तरह से खलबली मच गई है और उस गैंग में भी खलबली मची हुई है जो हर बार हर मसले को लेकर Supreme Court पहुंच जाते हैं, चाहे जहांगीरपुरी में एक प्रदर्शन के बाद एमसीडी का एक्शन हो, झुग्गी झोपड़ियों के खिलाफ कार्रवाई हो, वहां भी Supreme Court में याचिका दायर करते हैं और उस कार्रवाई पर रोक लगा दी जाती है। ये सारे के सारे जो समाज सुधारक की भूमिका में आने वाले छद्म जो मोदी विरोधी गैंग हैं, वो सरकार के काम को भी प्रभावित करते हैं और लोगों के काम को भी प्रभावित करते हैं। और Supreme Court, हाई कोर्ट, ये सारी जो संवैधानिक संस्थानें हैं, इस बात पर गौर नहीं कर रही है कि इस तरह के मसलों में उन्हें इंटरफेयर क्यों करना चाहिए। अगर Supreme Court या हाई कोर्ट, अगर कोर्ट न्यायपालिका कार्यपालिका यानी सरकार के कामों में हस्तक्षेप कर सकती है, तो क्या सरकार को इस बात का अधिकार नहीं होना चाहिए कि जो जनता की आवाज बन के जनता के लिए सुधार करे और इस डेमोक्रेसी का सबसे महत्वपूर्ण अंग होने के कारण, प्रतिनिधि होने के कारण वो Supreme Court, हाई कोर्ट के व्यवस्था में सुधार करे, इनकी छुट्टियों को कैंसिल करे और न्यायपालिका को उन अनिवार्य सेवाओं में शामिल करे जो कभी भी बंद नहीं हो सकता, चाहे जो भी स्थितियां आ जाए। अब इसी स्थिति के लिए, इसी सुधार के लिए सरकार आगे बढ़ रही है, जिससे Supreme Court पूरी तरह से परेशान है। उनके जजों को लग रहा है कि उनके प्राइवेसी, उनके जो अपनी छुट्टियां हैं, उनके जो अपने काम हैं, वो अब ऐसे नहीं चलने वाले हैं जैसा कि चलता रहा। उनको अगर विशेष सुविधाएं दी जा रही है तो विशेष काम की भी उनसे उम्मीद की जाएगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।